आपके सामाजिक विज्ञान के परीक्षा में बस कुछ ही क्षण शेष बच गए हैं, बस कुछ ही पलों के बाद आप सभी लोग अपने अपने एग्जाम हॉल में रहिएगा। लेकिन उसके पहले हम आपसे यही रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस वीडियो में बताए गए सारे क्वेश्चन को ध्यान से एक बार देख लीजिए, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इन्हीं सारे क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा, इससे बाहर का एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो बस आप लोग फटाफट से सारे क्वेश्चन को एक बार जरूर देख लीजिए। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन उसके पहले हम आपसे कहना चाहेंगे कि जस्ट इसके कुछ देर बाद हम आपको एक सेट और देंगे, उस वाले सेट को भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं दो सेट में से कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, इससे बाहर का एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहले नंबर क्वेश्चन पर चलेंगे, लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? तो पहला का सही जवाब हो जाएगा चीन। हिंद चीन में जो चीन है वो वह शामिल नहीं है। पहला का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वियना कांग्रेस कब हुआ था? वियना कांग्रेस कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा वियना कांग्रेस 1815 ईस्वी में हुआ था। दूसरा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, वियना कांग्रेस 1815 ईस्वी में हुआ था। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, भारत में गद्दर पार्टी की स्थापना किसने की? भारत में गद्दर पार्टी की स्थापना किसने की? तो ध्यान रखिएगा गद्दर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने किए थे। ध्यान रखिएगा तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूछा जा रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय हुआ आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए? तो ध्यान रखिएगा चौथा का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यूरोपीय संघ का उदय हुआ। चौथा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा यूरोपीय संघ का उदय हुआ था। अब चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, नरोत्तम सिंहानुक किस देश के शासक थे? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, नरोत्तम सिंहानुक किस देश के शासक थे? तो इसका सही जवाब कंबोडिया हो जाएगा। पांचवा का D number option, Norodom Sihanouk Cambodia के शासक थे। छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बाष्प चालित इंजन का आविष्कार किसने किया था? बाष्प चालित इंजन यानी कि बाष्प से चलने वाला जो इंजन था उसका आविष्कार किसने किया था? तो छठा का सही जवाब जेम्स वाट हो जाएगा। छठा का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। सातवां number question, Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई? तो ध्यान रखिएगा 1907 ईस्वी में। और कहां की गई? तो जमशेदपुर में, आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी झारखंड में पड़ता है। सातवां का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। गोल घर कहां स्थित है? आठवां नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, गोल घर कहां स्थित है? तो इसका जवाब सभी लोग जानते होंगे कि गोल घर पटना में है। उसके बाद नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो नौवां का सही जवाब हो जाएगा एफ डी रूजवेल्ट, यानी कि नौवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। एफ डी रूजवेल्ट ने ही न्यू डील लागू की थी। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? दसवां नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? तो सही जवाब हो जाएगा 1804 ईस्वी। नेपोलियन संहिता 1804 ईस्वी में लागू हुआ था।
फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? फटाफट से बताइए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, नीचे लाइव चैट में आप लोग फटाफट से बताते चलिएगा, तभी आपका रिवाइज होगा, तभी आप लोग समझ पाइएगा कि कैसी तैयारी है, कितना नंबर आएगा हमारे परीक्षा में। फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? ग्यारह नंबर क्वेश्चन, तो ध्यान रखिएगा ग्यारह का डी नंबर ऑप्शन सही होगा, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो बारह का सही जवाब हो जाएगा जर्मनी। कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। बारह का ए नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में निम्न में से कौन अस्तित्व में आया? तेरह नंबर क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यानवे में निम्न में से कौन अस्तित्व में आया? तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति अस्तित्व में आया था। तेरह का सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में कौन अस्तित्व में आया? तो नई आर्थिक नीति आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इन आर्थिक क्रियाओं में से कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? पूछ रहा है कि प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित कौन नहीं है, तो इसका सही जवाब बैंकिंग हो जाएगा। बैंकिंग जो है वह प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। बाकी मत्स्य पालन हो गया, खनन हो गया, वन हो गया, यह सभी प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं, लेकिन बैंकिंग प्राथमिक क्षेत्र में नहीं आता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और सलेम किस उद्योग के केंद्र हैं? जमशेदपुर हो गया, दुर्गापुर, भिलाई और सलेम किस उद्योग के केंद्र हैं? तो पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा आयरन और स्टील के उद्योग के केंद्र है। पंद्रह का सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या होता है? सोलह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है कि प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा इसका मतलब होता है औसत आय। ठीक है, प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या होता है, तो औसत आय, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? फटाफट से हम लोग देखेंगे सारे क्वेश्चन को। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो सत्रह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। चलिए बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? अठारह नंबर क्वेश्चन, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो ध्यान रखिएगा अठारह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बांग्लादेश की मुद्रा को बोला जाता है टका, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या होता है? राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या होता है? उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन, तो उन्नीस का सही जवाब हो जाएगा उत्पादन के साधनों की आय। ठीक है, राष्ट्रीय आय का अर्थ होता है उत्पादन के साधनों की आय, डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बीसवां नंबर है, कह रहा है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ? भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ? तो बीस का सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में लागू हुआ था। चलिए अब इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन, भूमि विकास बैंक द्वारा किस प्रकार का ऋण प्रदान किया जाता है? भूमि विकास बैंक के द्वारा किस प्रकार का ऋण प्रदान किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा दीर्घकालीन ऋण। इक्कीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? तो हम आपको पहले भी बहुत बार बता चुके हैं कि भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा मिश्रित आर्थिक प्रणाली यानी कि मिश्रित अर्थव्यवस्था है। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन, नागार्जुन सागर परियोजना संबंधित है। तेईस नंबर क्वेश्चन, नागार्जुन सागर परियोजना किससे संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा कि कृष्णा नदी से। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी से संबंधित है, डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
26 दिसंबर 2004 को विश्व का कौन सा भाग सुनामी से सबसे अधिक प्रभावित हुआ था? फटाफट से बताइए। 26 दिसंबर 2004 को विश्व का कौन सा भाग सुनामी से प्रभावित हुआ था? तो बंगाल की खाड़ी, यानी कि 24 का डी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। अब पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या होता है? सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण होता है केबल का टूट जाना। 25 का ए नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, तो क्वेश्चन कह रहा है कि बाढ़ क्षति पहुंचाती है। देखिए इसमें दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो पूछा जाएगा कि बाढ़ क्षति पहुंचाती है, यानी कि बाढ़ किसकी क्षति पहुंचाती है। दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि बाढ़ से सबसे अधिक हानि किसकी होती है। तो अगर सबसे अधिक पूछा जाए तो सबसे अधिक फसल का हो जाएगा, लेकिन बाढ़ से किसकी क्षति पहुंचती है तो फसल का भी हो जाएगा, पशु का भी हो जाएगा, भवन का भी हो जाएगा, यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा, इसमें दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग किससे संबंधित है? स्वर्णिम चतुर्भुज जो होता है वह संबंधित किससे होता है? तो सड़क मार्ग से होता है। सत्ताईस का बी नंबर ऑप्शन, क्योंकि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग होता है और राजमार्ग सड़क मार्ग से संबंधित होता है। चलिए, बाढ़ के समय लोगों को जाना चाहिए, कहां पर जाना चाहिए? बाढ़ के समय लोगों को कहां पर जाना चाहिए? तो बाढ़ के समय लोगों को उच्च भूमि पर जाना चाहिए जहां पर कि पानी न पहुंच सके। अट्ठाईस का सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? उनतीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जनता दल यूनाइटेड, यानी कि उनतीस का सी नंबर ऑप्शन ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन जो कि काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? पंचायत का जो चुनाव होता है, जैसे मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, सभी का जो चुनाव होता है वह कौन करवाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा राज्य चुनाव आयोग करवाता है। तीस का सी नंबर ऑप्शन, राज्य चुनाव आयोग करवाता है। चलिए, भारत के किस राज्य में पंचायती राज की शुरुआत हुई? भारत के किस राज्य से पंचायती राज्य की शुरुआत हुई? तो इकतीस का सही जवाब हो जाएगा राजस्थान, यानी कि पंचायती राज की शुरुआत सबसे पहले राजस्थान से ही हुआ था। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में आप लोग ध्यान रखिएगा कि देश में आंतरिक आपातकाल लागू हुआ था, इसलिए वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर जो है वह भारतीय राजनीति में आपातकाल के लिए ही जाना जाता है, यानी कि सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा, देश में आंतरिक आपातकाल लागू हुआ था। चलिए, ताड़ी विरोधी आंदोलन किस प्रांत से शुरू किया गया? ताड़ी विरोधी आंदोलन हम आपको पहले भी बहुत बार बता चुके हैं कि ताड़ी विरोधी आंदोलन आंध्र प्रदेश से शुरू हुआ था। तैंतीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि धर्म को समुदाय का मुख्य आधार कौन मानता है? धर्म को समुदाय का मुख्य आधार कौन मानता है? तो इसका सही जवाब सांप्रदायिक हो जाएगा। चौंतीस का ए नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सत्ता में साझेदारी सही है क्योंकि, सत्ता में साझेदारी क्यों सही है? क्योंकि विभिन्न समुदायों के बीच टकराव कम होती है। सत्ता में साझेदारी होने से सभी प्रकार के समुदाय को लगता है कि हमारा आदमी ही सरकार में है, इसलिए दो समुदाय के बीच आपस में टकराव कम हो जाता है, इसलिए डी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या है?
नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का मुख्य उद्देश्य है लोकतंत्र की स्थापना करना। छत्तीस का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के इन राज्यों में कौन कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। देखिए इस वाले क्वेश्चन में भी बच्चे अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं। पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा कोयला का उत्पादक राज्य कौन सा है, तो इसका सही जवाब छत्तीसगढ़ हो जाएगा। लेकिन पहले झारखंड था, इसलिए सारे स्टूडेंट यहाँ पर झारखंड ही मार करके चले आते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। झारखंड अब दूसरे या तीसरे नंबर पर चला गया है, पहले नंबर पर अब छत्तीसगढ़ आ गया है, इसलिए सैंतीस का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अब अड़तीस नंबर क्वेश्चन, सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य कौन सा है? अड़तीस नंबर क्वेश्चन फटाफट से बताइए। सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य कौन सा है? तो अड़तीस का सही जवाब राजस्थान हो जाएगा। सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य राजस्थान है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है? बिहार की सबसे पहली नदी घाटी परियोजना कोसी नदी घाटी परियोजना है, ध्यान रखिएगा। उनचालीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कोसी नदी घाटी परियोजना। सुंदरबन टाइगर रिजर्व कहाँ है? चालीस number question, Sundarban tiger reserve कहाँ है? तो ध्यान रखिएगा चालीस का सही जवाब हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। सुंदरबन टाइगर रिजर्व जो है वह पश्चिम बंगाल में है। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? तो हीराकुंड बांध, आप लोग ध्यान रखिएगा। इकतालीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? कौन है जो कि प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो बयालीस का सही जवाब हो जाएगा विद्युत। विद्युत है वह प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। अब चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन जो कि काफी आसान क्वेश्चन है, पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय कहाँ है? पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही जवाब हाजीपुर हो जाएगा, यानी कि तैंतालीस का डी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। अब बताइए कि चावल क्या है, खरीफ फसल है कि रबी फसल है कि जायद फसल है? तो सभी लोग जानते हैं कि चावल जो है वह खरीफ फसल है। चौवालीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, चावल खरीफ फसल है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? तो पैंतालीस का सही जवाब हो जाएगा सेल, यानी कि जो सेल है वह निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है। चलिए कौन खनिज कोडरमा से संबंधित है? यानी कि झारखंड में जो कोडरमा शहर है वहां से वहां सबसे अधिक कौन सा खनिज पाया जाता है? तो छियालीस का सही जवाब अबरख हो जाएगा, यानी कि कोडरमा में सबसे अधिक अबरख पाया जाता है। छियालीस का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अब सैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम क्या है? सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम क्या है? तो ध्यान रखिएगा ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम श्वेत क्रांति है। सैंतालीस का सी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लीची के उत्पादन के लिए बिहार के कौन दो जिले प्रसिद्ध हैं? लीची के उत्पादन के लिए बिहार का कौन दो जिला है जो कि सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो अड़तालीस का सही जवाब हो जाएगा मुजफ्फरपुर और वैशाली, यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि लीची सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? तो मुजफ्फरपुर और वैशाली में। आय तथा उपभोग का अंतर क्या कहलाता है? उनचास नंबर क्वेश्चन, आय तथा उपभोग का अंतर क्या कहलाता है? तो उनचास का सही जवाब बचत हो जाएगा। देखिए जैसे मान लिया कि हमारा आय चार हजार रुपया है और हम उसमें से दो हजार का उपभोग कर ले रहे हैं, तो हमारा बचत कितना हो जाएगा? दो हजार हो जाएगा। अंतर मतलब होता है घटाव, यानी कि आय तथा उपभोग का अंतर क्या कहलाता है? तो वही बचत कहलाता है। चलिए पचास नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन व्यापारिक बैंक की जमा का प्रकार नहीं है? पचासवां नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन व्यापारिक बैंक की जमा का प्रकार नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अधिविकर्ष, यानी कि पचास का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, पूंजी बाजार में किस प्रकार के ऋणों का लेन देन होता है? इक्यावन नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि पूंजी बाजार में किस प्रकार के ऋणों का लेन देन होता है, तो सही जवाब हो जाएगा दीर्घकालीन ऋण का, यानी कि इक्यावन का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि यह कथन किसका है कि ग्राहक हमारी दुकान में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है और वह हम पर निर्भर नहीं बल्कि हम उन पर निर्भर हैं। आपको बताना है कि यह कथन किनका है या किनके द्वारा लिखा गया है या फिर यह किनके द्वारा कहा गया है कि ग्राहक हमारी दुकान में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है और वह हम पर निर्भर नहीं बल्कि हम उन पर निर्भर हैं। बावन का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा बावन का महात्मा गांधी सही जवाब हो जाएगा, यानी कि यह कथन महात्मा गांधी का है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तिरपन नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तो तिरपन का सही जवाब शिक्षा हो जाएगा। गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक कौन है? तो शिक्षा हो जाएगा। अब चौवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन है? ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन है? तो चौवन का सही जवाब हो जाएगा ज्वारीय ऊर्जा। जो ज्वारीय ऊर्जा है वह ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है। गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था 20 करोड़ वर्ष पूर्व। ठीक है, 20 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था, ध्यान रखिएगा 20 करोड़ वर्ष पूर्व इसमें ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन आप लोग सही मार दीजिएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, 20 लाख वर्ष पूर्व नहीं होगा बल्कि 20 करोड़ वर्ष पूर्व होगा। चलिए इनमें से खरीफ की फसल कौन है? खरीफ का फसल कौन है? तो चावल खरीफ का फसल होता है। छप्पन का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? छप्पन का ध्यान रखिएगा, चावल खरीफ फसल होता है, मक्का भी खरीफ फसल होता है, कपास भी खरीफ फसल होता है, यानी कि डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, इनमें से सभी छप्पन का डी नंबर ऑप्शन। इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? देखिए पूछा जा रहा है कि कौन रेशेदार फसल नहीं है, तो कपास तो रेशेदार फसल होता है, जूट भी होता है, सन भी होता है, लेकिन गन्ना रेशेदार फसल नहीं होता, इसलिए संतावन का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। अंठावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? अंठावन नंबर क्वेश्चन, कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो अंठावन का कौन सा ऑप्शन सही होगा? अंठावन का बी नंबर ऑप्शन सही होगा, कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र गुजरात में है। उनसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था? गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था? तो उनसठ का सही जवाब हो जाएगा जर्मनी में, गुटेनबर्ग का जन्म जर्मनी में हुआ था। चलिए साठ नंबर क्वेश्चन, इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत किसने की? इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत किसने की? तो साठ का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि कैकस्टन ने। ठीक है, यानी कि कैकस्टन ने ही इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत की। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन, 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जानी जाती है? देखिए यह वाला जो क्वेश्चन है इसमें अक्सर लड़के कंफ्यूज कर जाते हैं, अक्सर गलत जवाब मार करके चले आते हैं। देखिए दो प्रकार के रूसी क्रांति होते हैं, पहली रूसी क्रांति और दूसरी रूसी क्रांति। तो ध्यान रखिएगा जो पहली रूसी क्रांति होती है उसको फरवरी के क्रांति के नाम से जाना जाता है और जो दूसरी रूसी क्रांति होती है उसको अक्टूबर क्रांति के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपसे पहली पूछा जा रहा है तो पहली फरवरी क्रांति हो जाएगा, लेकिन स्टूडेंट क्या करते हैं कि नीचे कमेंट करने लगते हैं कि नहीं सर इसका तो अक्टूबर क्रांति होगा। तो ध्यान रखिएगा 1917 की दूसरी रूसी क्रांति अगर रहेगा तो उसमें अक्टूबर की क्रांति होगा, लेकिन पहली रूसी क्रांति फरवरी क्रांति ही कहलाता है। इकसठ का ए नंबर ऑप्शन। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन, लाल सेना का गठन किसने किया था? बासठ नंबर क्वेश्चन, लाल सेना का गठन किसने किया था? तो ध्यान रखिएगा लाल सेना का गठन ट्रॉट्स्की ने किया था। बासठ का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला number question, all India Muslim League की स्थापना कब हुई? तिरसठ number question, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ छह ईस्वी में। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुआ था। चौसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तख्त श्री हरिमंदिर साहिब कहाँ स्थित है? ठीक है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि तख्त श्री हरिमंदिर साहिब कहाँ स्थित है, तो चौसठ का सही जवाब पटना हो जाएगा। ठीक, यानी कि पटना साहिब में ही तख्त श्री हरिमंदिर साहिब का मकबरा है, ध्यान रखिएगा चौसठ का ए नंबर ऑप्शन। चलिए, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? काफी आसान क्वेश्चन है, पैंसठ नंबर क्वेश्चन। सभी लोग जानते हैं कि सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था, पैंसठ का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। श्वेत क्रांति का संबंध अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? छियासठ नंबर क्वेश्चन, श्वेत क्रांति का संबंध जो है वह अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? तो छियासठ का सही जवाब हो जाएगा कि प्राथमिक क्षेत्र से है। ठीक है, श्वेत क्रांति का संबंध प्राथमिक क्षेत्र से है। चलिए, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? सड़सठ नंबर क्वेश्चन, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बाईस मार्च को। बिहार दिवस बाईस मार्च के दिन मनाया जाता है। सबसे बड़े पशु मेला का आयोजन किया जाता है कहाँ में? जल्दी से बताइए, सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? तो सभी लोग जानते होंगे कि अड़सठ का सही जवाब ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा कि सोनपुर में सबसे बड़ा पशु मेला का आयोजन सोनपुर में किया जाता है। सासाराम में किस ऐतिहासिक शासक का मकबरा स्थित है? उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, सासाराम में किस ऐतिहासिक शासक का मकबरा है? तो उनहत्तर का सही जवाब हो जाएगा शेर शाह सूरी का, यानी कि सासाराम में शेर शाह सूरी का मकबरा है। सत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि फ्लाइंग शटल मशीन का आविष्कार किसने किया? सत्तर number question, flying shuttle machine का आविष्कार किसने किया? तो सत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा जॉन ने, यानी कि फ्लाइंग शटल मशीन का आविष्कार जॉन ने किया है। चलिए इकहत्तर number question, Durgapur steel plant किस राज्य में स्थित है? दुर्गापुर स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो इकहत्तर का सही जवाब हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। ध्यान रखिएगा दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में पड़ता है। इकहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। सेडॉन का युद्ध कब हुआ था? बहत्तर नंबर क्वेश्चन, सेडॉन का युद्ध कब हुआ था? तो आप लोग ध्यान रखिएगा सेडॉन का युद्ध हुआ था अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। बहत्तर का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। सेडॉन का युद्ध अठारह सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, हिगेल कौन था? तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, हिगेल कौन था? तो तिहत्तर का सही जवाब सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा कि हिगेल एक दार्शनिक था। हिगेल कौन था? तो हिगेल एक दार्शनिक था। चलिए चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? चौहत्तर नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस और वियतनाम के बीच जो समझौता हुआ था उसको किस नाम से जाना जाता है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा चौहत्तर का सही जवाब हो जाएगा हनोई समझौता के नाम से, यानी कि मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाले समझौता को हनोई समझौता के नाम से जाना जाता है। बंगाल विभाजन कब निरस्त किया गया? देखिए इसमें भी लड़के कंफ्यूज कर जाते हैं, इसमें भी दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन कब हुआ था और दूसरा पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन को कब निरस्त किया गया, यानी कि कब रद्द कर दिया गया। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, लेकिन उसको निरस्त किया गया उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। इसमें लड़के अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं। ध्यान रखिएगा बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, लेकिन बंगाल विभाजन को रद्द कब किया गया, यानी कि निरस्त कब किया गया, तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, यानी कि पचहत्तर में आपसे पूछा जा रहा है कि कब निरस्त किया गया, तो पचहत्तर का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा।
चलिए उसके बाद उसके बाद हम लोग देख लेंगे छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस भूकंपीय तरंग की गहनता सबसे कम होती है। पूछ रहा है क्वेश्चन में कि किस भूकंपीय तरंग की गहनता सबसे कम होती है, तो ध्यान रखिएगा छिहत्तर का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि एल तरंग की, यानी कि जो एल तरंग होती है उसकी गहनता सबसे कम होती है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में है। ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में है, तो सतहत्तर का सही जवाब हो जाएगा संतानवे प्रतिशत, यानी कि संतानवे प्रतिशत जल जो है वह महासागरों में है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, बिहार की किस नदी घाटी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? बिहार की किस नदी घाटी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? तो ध्यान रखिएगा बिहार में ऐसा दो नदी है, एक तो सतलज है और दूसरा पुनपुन है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन में सतलज तो नहीं है, इसलिए इसका जवाब पुनपुन हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन। अगर ऑप्शन में सतलज रहेगा तो आप लोग सतलज को भी मार दीजिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, गेहूं फसल है, गेहूं किस प्रकार का फसल है? तो सभी लोग जानते होंगे कि गेहूं रबी फसल है, यानी कि उनासी का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अब अस्सी और सबसे लास्ट क्वेश्चन, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध इनमें से किससे है? फटाफट से बताइए, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध किससे है? तो सभी लोग जानते होंगे कि बलवंत राय मेहता समिति का जो संबंध है वह पंचायती राज व्यवस्था से, अस्सी का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के हम आपको अस्सी क्वेश्चन बताए जो कि आपके परीक्षा के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक एक क्वेश्चन को आप लोग जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा ताकि आपके परीक्षा में एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ना छूटे। और जस्ट कुछ ही देर के बाद हम आपको अस्सी क्वेश्चन का एक और सेट देंगे, आप लोग उसको भी जरूर देख करके ही जाइएगा ताकि आपके परीक्षा में एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को यह क्लास बहुत ही बेहतर लगा होगा। फटाफट से आप सभी लोग इस क्लास को लाइक कर दीजिए, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जल्दी से अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कर दीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।